हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है हमारी, ये हम करने वाले हैं आपके पर्सन की CURRENT FEELING को लेकर के। देखेंगे आपके पर्सन की CURRENT FEELING क्या है, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाला है, और उसके बाद हम देखेंगे आ, देखो आप दोनों के रिलेशनशिप में जो भी प्रॉब्लम्स है वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी, ठीक है। सो कांटेक्ट में हो, नो कांटेक्ट में हो, male female same gender sex, married unmarried, सबके लिए है ये रीडिंग, ठीक है। बहुत सारे व्यूवर्स बोलते हैं कि मैम मैरिड लोगों के लिए सिर्फ बनाइए, तो देखिए सिर्फ मैरिड लोगों के लिए बनाना या फिर फिर सिर्फ मेल फीमेल है ना, या सिर्फ सेम जेंडर सेक्स के लिए बनाना सही नहीं है, ठीक है ना। तो मैं सबके लिए रीडिंग करती हूँ, ठीक है, सबके लिए रीडिंग। तो यहाँ आप जो भी आपका रिलेशन है, जिनके साथ भी रिलेशन है, उनके लिए आप देख सकते हो ये रीडिंग, ठीक है। सो आज की जो रीडिंग है ये हम देखने वाले हैं आपके पर्सन की CURRENT FEELING को चेक करेंगे, उसके बाद देखेंगे क्या उनका नेक्स्ट एक्शन, ठीक है। सो डिटेल रीडिंग है, I hope आप सब को पसंद आएगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये reading. So please universe guide me. General reading है, इसके साथ ही बता दूं जनरल रीडिंग है, जो चीज़ें रेजोनेट कर रही हैं उसे ही लीजिए, जो चीज़ें रेजोनेट नहीं कर रही हैं साइड हटा दीजिए दूसरों के लिए, ठीक है। तो ये बेहतर रहेगा क्योंकि कमेंट बॉक्स में बहुत सारे, बहुत सारे तो नहीं, एक ही हैं वो, उनको थोड़ा सा अगर उनके फेवर में रिज़ल्ट, मतलब आ, क्या कह सकते हैं कि आ, कह सकते हैं ना कि जैसे अच्छी बातें और जहाँ थोड़ी निगेटिविटी आई, ठीक है ना, वो बोलेंगी कि नहीं मैं ऐसी नहीं हूँ, आपकी रीडिंग झूठी है, ये है वो है। तो देखिए आप समझा कीजिए, ठीक है। मैंने आपको कमेंट बॉक्स में भी समझाया था, फिर भी आप नहीं समझ रही थी। तो अगर आप वीडियो स्किप करती हैं तो आपको कभी नहीं समझ में आएगा, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी अपनी ये रीडिंग, ठीक है। So please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं प्लीज़ गाइड मी, जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके रिलेशनशिप का स्टेटस सभी जानेंगे, ठीक है, क्या हुआ था पास्ट में वो जानेंगे, और उसके बाद, ठीक है ना, उसके बाद हम देखेंगे आपके पर्सन की एनर्जीज को, ठीक है। प्लीज़ गाइड मी। जो भी व्यूअर देख रहे हैं इनके रिलेशनशिप के पास्ट में क्या हुआ था, प्लीज़ गाइड मी। इससे आप कनेक्ट कर पाएंगे कि ये रीडिंग आपके लिए है भी कि नहीं है, ठीक है ना। Please guide me. Okay, यहाँ पे है five of pentacles. Hmm, please guide me.
The hermit, please guide me. Justice, okay. So, uh, guys, मैंने, uh, जो है, uh, साइन के लिए हर एक एलिमेंट के लिए मैंने, uh, लव रीडिंग निकाला है, uh, मई मंथ के लिए। सो आप ज़रूर देखें उसे भी। आपका जो भी साइन है डेली एक साइन के लिए रीडिंग अपलोड होगी, सो उसे आप लोग ज़रूर देखें ताकि आपको भी आपकी लव लाइफ में होने वाली प्रॉब्लम्स का पता चल सके, ठीक है, और जो भी होने वाला है आपकी लव लाइफ में वो आपको पता चल सके, ठीक है। Please guide me. Six of cups, please guide me, please guide me. Okay, यहाँ पे है द मैजिशियन का कार्ड, ठीक है। Please guide me, please guide me. Okay, eight of wands, चलो ठीक है। यहाँ पे बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं, सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। सो, यहाँ पे, अ, ऐसा दिख रहा है जैसे कि कंफ्यूजन है कुछ, ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे कि आपको कंफ्यूजन है, अ, इस रिलेशनशिप में, या फिर आप मूव ऑन करने के बारे में सोच रहे हो, इंतज़ार कर रहे हो। आपके घर के घर, अ, में जो भी आपके पेरेंट्स हैं वो आपके लिए रिश्ता देख रहे हैं, ठीक है ना। इस तरह की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। और यहाँ पे मुझे पास्ट की चीज़ों को लेकर के मैं जहाँ तक देखूँ, आपके पास्ट में आपको, अ, जो है बहुत ज़्यादा लॉस हुए हैं, ठीक है। आप अपने, अ, आपके पर्सन के साथ आपका जो है ना अभी नो कांटेक्ट, बहुत सारे लोगों का नो कांटेक्ट है, क्योंकि ये दोनों ही कार्ड्स मुझे बताते हैं कि आपकी एनर्जी आपके पर्सन की एनर्जी से थोड़ी सी जो है ना अलग है। यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे आप बहुत ज़्यादा उदास, बहुत ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है कि, अ, कुछ पैसों से रिलेटेड कुछ मामले हैं, जैसे कि आपने अपने पर्सन को हेल्प किया, आपके पर्सन ने आपको चीट किया, आपको पैसे नहीं दिए, इस तरह की एनर्जी मुझे नज़र आती है, ठीक है। और यहाँ पे ऐसी दिख रही है जैसे कि आपके पास्ट में द हर्मिट का कार्ड है, आपके, आपके पास्ट में आपके पर्सन ने आपको, अ, छोड़ दिया या फिर आपसे डिस्कनेक्ट कर लिया अपने रिलेशनशिप को, ठीक है, अपने आप को। तो यहाँ पे द हर्मिट मोड में आप हो, यानी कि आप उदास हो, परेशान हो, बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपको, अ, अकेला अकेलापन फील हो रहा है और किसी के साथ रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं हो रहा है। किसी के साथ भी रह रहे हो तो सारा दिल और दिमाग उनके पास ही रहता है आपका, ठीक है ना।
सो, यहाँ पे ये है और आपको जस्टिस का वेट है, ठीक है। आप चाहते हो जस्टिस का वेट, जस्टिस चाहते हो आप अपने साथ, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जो कि आपके लिए या इस रिलेशनशिप में बहुत कुछ खोया है आपने, ठीक है, और बहुत एफर्ट्स भी लगाए हैं इस रिलेशनशिप के लिए, इस पर्सन के लिए, ठीक है ना। यहाँ पे आपकी चाहत है सिक्स ऑफ कप्स, आपके पर्सन के साथ आपका मिलन हो, आपका रियूनियन हो। मैजिशियन का कार्ड भी मुझे क्लियर बताता है कि आप जो है यहाँ पे जो है ऐसा मुझे दिखता है ना कि होता है ना कि हाँ हम मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो हमें रिज़ल्ट कब मिलेगा, है ना। इस तरह की एनर्जी मुझे दिख रही है कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हो अपने पर्सन को कमिटमेंट देने के लिए या फिर यहाँ पे बात करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे वो सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं आपकी, ठीक है। तो अभी की एनर्जी के अनुसार एट ऑफ वैंड्स मुझे बताता है कि आप बात करना चाहते हो अपने पर्सन से, ठीक है ना। आपकी बातें नहीं हो रही हैं, बहुत सारे व्यूवर्स मेरे ऐसे हैं जो बिल्कुल भी कांटेक्ट में नहीं हैं अपने पर्सन के। तो यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप बात करना चाहते हो, आप उनसे मिलना चाहते हो, आप उनको क्लियर करना चाहते हो। देखो यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स, आपके पास ऑप्शंस भी हैं। यहाँ पे थ्री ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, देख रहे हो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दिल टूटा है, तकलीफ़ में है वो आप, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा दर्द में हो, तकलीफ़ में हो, यहाँ पे रो रहे हो, है ना, क्योंकि आपका, आपको जो है ये दर्द तकलीफ़ आपके पर्सन से मिल रही है। आपके जब अपने से दर्द तकलीफ़ मिलती है तो बहुत ज़्यादा दर्द तकलीफ़ होता ही है। छोटा मोटा घाव भी ना हमें बड़ा तकलीफ़ दे जाता है जब हमारे अपने ही हमारे साथ ऐसा करते हैं तो, ठीक है। आपको न्यू बिगिनिंग का वेट है, अपने पर्सन के साथ न्यू बिगिनिंग हो, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है। सो चलो अभी देखते हैं आपके पर्सन की CURRENT FEELING। ये तो रही आपके इंतज़ार और आपके रिलेशनशिप का पास्ट, ठीक है। तो चलो यहाँ पे इसके साथ ही मैं कहूँगी कि आपके रिलेशनशिप में एज गैप भी मुझे नज़र आ रहा है कि आप दोनों के रिलेशनशिप में एज गैप भी है, ठीक है। सो आपके पर्सन और आपका एज थोड़ा सा गैपिंग होगा, ठीक है। चलो अब आपके पर्सन की CURRENT FEELING को हम देखते हैं, आपके पर्सन की CURRENT FEELING क्या रहने वाली है, ठीक है। Please universe guide me, please guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनके पर्सन की CURRENT FEELING क्या है, please guide me, please guide me. Seven of swords, Please guide me, please guide me. Guys, corona का टाइम है, आप लोग बच के रहें और घर से बाहर ना निकले, ठीक है, क्योंकि कोरोना जो है ना बहुत। प्लीज़ गाइड मी। कुछ मुझे दिख रहा है कि आप लोग, आप लोग की तबीयत सही नहीं है, कुछ लोगों की टेंशन में हो या फिर कुछ ऐसी एनर्जी मुझे फील हो रही है कि जैसे कि तकलीफ़ तो है, ठीक है। प्लीज़ गाइड मी। सुर्ख आंखें एकदम दिख रही हैं मुझे, so please guide me. Okay, strength का कार्ड है, second card, third card ace of swords, the hangman, ठीक है, मैजिशियन, दोनों के कार्ड में मैजिशियन का कार्ड आया है, लगता है कि दोनों ही एक दूसरे को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। Eight of cups, okay, Gemini Libra Aquarius है यहाँ पे साइन, और कैंसर स्कॉर्पियो पाइसस है हमारे पास। एरीज लियो सैज भी है, नाइन ऑफ वैंड्स का कार्ड आ गया मेरे पास। The star, Aquarius, please guide me. The fool, okay okay, very nice. Six of swords, eight of pentacles and last card five of pentacles. Five of pentacles आपके कार्ड में आए थे ना, फर्स्ट कार्ड ही आपका फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड था और इसमें लास्ट कार्ड है, ठीक है। वाव, द लवर्स, <laughs> प्यार तो बहुत है, है ना, प्यार बहुत है, दोनों में ही चाहत बहुत ज़्यादा है, कूट कूट के भरी हुई है चाहत एक दूसरे की फीलिंग्स, एक दूसरे के दिल में, ठीक है, बहुत सारी चाहत है, बहुत प्यार है। और यहाँ पे जैसा कि मैं आपको, मैंने आपको साइन बता दिए, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन भी है हमारे पास, तो सारे एलिमेंट्स हैं, सारे साइन हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे सेवन ऑफ सॉर्ट्स का कार्ड मुझे करंट फीलिंग के लिए बता रहा है कि आपके साथ आपके पर्सन की एनर्जी को मैं देख सक देख पा रही हूँ। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है ना जैसे कि किसी ने चीट किया है, किसी ने धोखा दिया है, किसी ने झूठ बोला है इस रिलेशनशिप में, आपने या फिर आपके पर्सन ने। कुछ ऐसी चीज़ें दिख रही हैं जैसे कि कोई स्टैंड नहीं लेना चाहता है, ठीक है, पीछे रह करके सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे करना चाहता है, यानी कि सामने ना आकर के पीछे ही रह करके, मतलब ऐसा होता है ना कि हाँ कुछ हो तो मेरे ऊपर कोई कोई आ, बोले नहीं, है ना, उस तरह की मुझे एनर्जी फील हो रही है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आ, बहुत सारे सच ऐसे हैं जो छुपाए गए हैं, चीटिंग हुई है, धोखा दिया गया है, है ना, तो उसके लिए आपके पर्सन की CURRENT FEELING मुझे नज़र आ रही है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि इस पर्सन को एहसास हो रहा है कि मैंने स्टैंड नहीं लिया है, मैंने अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दिया है, अपने एफर्ट्स में कमी की है, जब एफर्ट्स डालने चाहिए थे, ठीक है, उस टाइम मैं वहाँ पे नहीं था, या फिर मैंने खुद ही स्टैंड नहीं लिया, ठीक है। सो इस तरह की एनर्जी मुझे दिख रही है। यहाँ पे स्ट्रेंथ के कार्ड से मुझे दिख रहा है कि आपका जो है ना ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पर्सन अपने आप में स्ट्रेंथ बनाए हुए हैं, ठीक है। ऐसा दिख रहा है इनकी CURRENT FEELING की ये जो है ना अपने आप को टूटने नहीं दे रहे हैं, आपकी याद सता रही है, आपसे बात करनी है, बट इस पर्सन को यहाँ पे ऐसे है कि थम जाओ, रुक जाओ, अपने आप को कंट्रोल करो, ठीक है। तो आपके पर्सन मुझे काफ़ी कंट्रोल करते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मुझे नाइन ऑफ वैंड्स का कार्ड भी बता रहा है कि आप दोनों का जो रिलेशनशिप है ना, इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिस चीज़ का खोने का डर है, ठीक है, आ, खोने का डर है यहाँ पे, और कोई खोना नहीं चाहता है, ठीक है। इसके दिल के अंदर, आ, आपके पर्सन के दिल के अंदर जो है ना वो डर है, खोने का डर है, है ना। तो यहाँ पे ये चीज़ें हैं। यहाँ पे और कार्ड्स मुझे बताते हैं, eight of pentacles, five of pentacles भी है। देखो आपके पर्सन का उदास चेहरा नज़र आ रहा है, उदास है ये पर्सन, ये पर्सन कहीं खुश नहीं है। अभी चूँकि लॉकडाउन है तो बहुत सारे व्यूअर्स मेरे आ, उनके आ, जो है पार्टनर हैं वो अभी खुद घर से काम कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है ना कि घर से काम कर रहे हैं लेकिन इनका मन नहीं लग रहा है। यहाँ पे काफ़ी ये ज़्यादा जो है ना उखड़े उखड़े, बेचैन से एक कमरे में बंद, अपनी खुशियाँ भूल जाते हुए ऐसे दिख रहा है ना जैसे कि सिर्फ दर्द में है, सिर्फ तकलीफ़ में है। इस वक्त आपकी उनको बहुत ज़्यादा याद आ रही है, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं आपके पर्सन आपको। एट ऑफ कप्स के कार्ड से भी मुझे दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा मिस दिख रहा है यहाँ पे, और यहाँ ऐसा दिखता है जैसे कि कुछ छूट रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे मूव ऑन करने के मुझे दिख रहा है कि मूव ऑन करने की बातें यहाँ पे कभी-कभी ऐसा लग रहा है कि शायद वो मूव ऑन हो गया होगा या हो गई होगी, सो मैं क्या करूँ, ठीक है। इनको है कि न्यू बिगनिंग करना है, बट क्या ये सही है, ठीक है, ये क्वेश्चन उनके मन में आ रहा है, क्योंकि इनको एक तरीके से देखा जाए तो इस पर्सन ने चीट भी किया है आपको। कुछ सच छुपाए गए हैं, ऐसा दिख रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे ऐसे न्यू बिगनिंग करने के चांसेस हैं। देखो यहाँ पे एट ऑफ पेंटिकल्स मैंने कहा है कि हाँ आपके पर्सन जो है अभी फ़िलहाल यहाँ वर्किंग फ्रॉम होम हो रहा है, है ना, तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें हो रही है जिसकी वजह से आपके पर्सन को और ज़्यादा याद आ रही है आपकी, ठीक है। और यहाँ पे ऐसा दिखता है जैसे आप दोनों का रिलेशनशिप काफ़ी स्टक है, आपके पर्सन एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। इनकी CURRENT FEELING में मुझे यही दिख रही है कि ये सोच रहे हैं, सारी चीज़ें सोच रहे हैं, लेकिन एक्शन नहीं ले रहे हैं, ठीक है। थोड़ा सा जो है ना इनको ये लग रहा है कि शायद अभी चलना सही नहीं होगा, अभी न्यू बिगनिंग करना सही नहीं होगा, थोड़ा सा रुक जाते हैं, है ना। तो इस तरह की एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। हालांकि ये पर्सन काफ़ी गहराई से सोच रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे बहुत गहराई है आपके पर्सन की सोच में, और ये पर्सन सोचना, सोच करके आगे भी बढ़ना चाह रहे हैं, ठीक है, क्योंकि सारी क्लैरिटी मिल जाए उसके बाद ये पर्सन आगे बढ़े तो इनके लिए, इनको ऐसा लगता है कि तब ये मेरे लिए सही होगा, ठीक है ना। यहाँ पे क्योंकि कार्ड्स मुझे यही बताते हैं कि आपके पर्सन जो है आ, इनका the fool का कार्ड है, सारी पीछे की चीज़ें जो हैं वो भूल करके यहाँ पे आगे बढ़ना चाह रहे हैं। यहाँ पे देखो आप बहुत ही इनोसेंट पर्सन हो, बहुत ही एकदम से आपका जो दिल है ना एकदम से शीशे की तरह कह सकते हैं, <laughs> शीशे की तरह साफ और सब चीज़ उसमें दिखाई दे। आ, आपके आपका आ, जो है आपको बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि आपकी मासूमियत का लोग फ़ायदा उठा जाते हैं, ठीक है। आप मासूम हो तभी आपके पर्सन ने आपको झूठ भी बोला है, आपको चीट भी किया है। अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे अपने अपना आपका माइंड बहुत शार्प है, ठीक है, लेकिन आप जिस पे भरोसा कर लेते हो ना उस पे बस आंख बंद करके भरोसा करते हो। आप सोचते हो कि ये पर्सन मुझे चीट ही नहीं करेगा, ये पर्सन मुझे धोखा ही नहीं देगा, और वही पर्सन आपको छल के चला जाता है, ठीक है। तो ऐसे पर्सन हो आप, ठीक। यहाँ पे मैं देखूँ तो आपके पर्सन आपसे एक्सपेक्टेशंस भी रखते हैं कि आप इनको माफ़ करोगे, ठीक है, आप इनके साथ आगे बढ़ोगे, इनको ये नहीं कहोगे कि नहीं अब मैं तुम्हारे साथ आगे नहीं बढ़ना चाहता हूँ, नहीं बढ़ना चाहती। इस पर्सन को आपसे एक्सपेक्टेशंस हैं, होप है, ठीक है, कि ऐसा कुछ नहीं होगा। अगर मैं उसके पास जाता हूँ, अपना रिलेशनशिप यहाँ पे देख रहे हो सिक्स ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड क्लियर है कि आपके पर्सन आगे बढ़ने को तैयार हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है ना कि ये पर्सन आपसे मिलने के लिए भी आने वाले हैं, ऐसा मुझे दिख रहा है। कार्ड में ट्रैवल दिख रहा है, आप जाने वाले हो या फिर आपके पर्सन आने वाले हैं, दोनों में से किसी का मुझे दिख रहा है कि हाँ ये पर, ये पर्सन का ही मुझे अधिकतर वाइब आ रही है कि ये पर्सन ही आपको मिलने के लिए आने वाले हैं आपसे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे दिखता है कि ये अपने डर को ख़त्म करके, अपने डर को यहाँ पे साइड में रख करके ये पर्सन न्यू बिगनिंग करने वाले हैं, ठीक है। सो इस तरह की एनर्जी दिख रही है, क्योंकि यहाँ द लवर्स का कार्ड है, यहाँ पे प्यार तो बहुत है, ठीक है। मैंने जैसा कि कहा कि प्यार बहुत है, प्यार दोनों एक दूसरे से बहुत करते हो। और जब ये कार्ड आता है ना तो मुझे मतलब अच्छा लगता है कि हाँ चलो ठीक है, आदमी किसी कारण से झूठ बोलता है, ठीक है, हर कोई झूठ बोलता है, बट ये जो कार्ड है ना द लवर्स, प्यार तो है ना, प्यार है, ठीक है। लेकिन फिर वही है, चीटिंग नहीं होनी चाहिए थी। हो सकता है बहुत सारे लोगों के पर्सन ने चीट किया होगा, ठीक है ना, किसी कारण से, तो वो अलग की बात है, बट यहाँ पे प्यार बहुत ज़्यादा है, ठीक है। सो ये है। चलो अब मैं इस कार्ड से भी देखती हूँ कि आपके पर्सन के एनर्जीज और क्या है, क्या मतलब कि CURRENT FEELING में, और इनका नेक्स्ट एक्शन भी तो हमें देखना है ना। तो नेक्स्ट एक्शन तो मैंने आपको बताया है कि हाँ ये पर्सन आपसे मिलने वाले हैं, ठीक है, आपसे बात करने वाले हैं, मिलने तो आने वाले हैं आपके पर्सन, क्योंकि अभी याद पिया की आने लगी <laughs> है ना, वही हाल है। ओह sexuality, okay okay, compatibility, okay okay. So यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं कि आपके पर्सन आने वाले हैं आपसे मिलने। पहले तो मैंने कहा कि सारी प्रॉब्लम सॉल्व होंगी यहाँ पे। देखो यहाँ पे दोनों ही एक दूसरे से बैठ के बातें करने वाले हो, दोनों ही एक दूसरे की प्रॉब्लम को सुनने वाले हो और उसको सॉल्व करने की कोशिश करोगे। देखो प्रॉब्लम आप दोनों की लव लाइफ में है, कोई तीसरे की लाइफ में नहीं है, है ना। तो प्रॉब्लम दोनों को ही सुलझानी पड़ेगी। यहाँ ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप चाहो तो सुलझा लो, यहाँ पे दोनों को अगर रिलेशनशिप में आगे बढ़ना है तो दोनों को ही समझना पड़ेगा, ठीक है ना। कार्ड्स यही बता रहे हैं कि दोनों को ही समझना पड़ेगा, दोनों को ही बैलेंस करना पड़ेगा। यहाँ पे कार्ड बता भी रहे हैं कि आपके पर्सन अब तैयार हैं आपके साथ बैलेंस बनाने के लिए, जो बैलेंस बिगड़ गया है उस चीज़ों को बैलेंस करने के लिए आपके पर्सन तैयार हैं और ये पर्सन जल्द ही आपकी लाइफ में आने वाले हैं। यहाँ पे मैं बता देती हूँ आपको कितने टाइम में आपके पर्सन आएंगे, ठीक है। तो 8 डेज़ 8 वीक्स 8 मंथ, ठीक है, 8 डेज़ 8 वीक्स 8 मंथ, इतना टाइम पीरियड रहने वाला है। इसके साथ ही मैं यहाँ पे कार्ड जो सेक्सुअलिटी का कार्ड है आ, वो मुझे बता रहा है कि आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक फील करेंगे आपके लिए। आपके पर्सन आपके पास आते हैं तो ये सेक्सुअल होने की भी कोशिश करेंगे आपके साथ, इंटीमेट होना चाहते हैं आपके साथ। ये पर्सन जो है ना बहुत ही जल्द जो है आपसे मिलना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि आपकी जो खूबसूरती है, आपकी जो एनर्जी है आपके पर्सन को ये खींचती है, ठीक है ना। CURRENT FEELING में मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, आपके साथ इंटीमेट होना चाहते हैं, ठीक है।
सो ये है, तो उनका नेक्स्ट एक्शन मैंने बता दिया कि नेक्स्ट एक्शन कब लेंगे ये। सो ये रही आपकी reading. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।